सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ओनर ने अपना लेटेस्ट स्मार्टफॉन लॉंच कर दिया है उस स्मार्टफॉन का नाम है ओनर 8S 2020 चाइनीज स्मार्टफॉन मैनुफेक्टिरिंग कंपनी ओनर ने अपने शांदार स्मार्टफॉन 8S 2020 को यूके में लॉंच कर दिया है यूजर्स को ओनर 8S 2020 स्मार्टफॉन मैं 13 मीगा पिक्सल का कैमरा 3GB RAM 64GB इंटर्नल स्टोरेज और HD प्लस डिस्पले का सपोर्ट मिला है हाला कि कंपनी ने अभी इस स्मार्टफॉन को इंडिया में लॉंचिंग को लेकर कोई इंफर्मिशन नहीं दी है ओनर 8S 2020 के प्राइस की बात करें तो कंपनी ने इस स्मार्टफॉन के 3GB RAM और 64GB इंटर्नल स्टोरेज वाले मौडल की प्राइस 9600 इंडियन रुपीज रखी है इस स्मार्टफॉन को नेभी ब्लू कलर आप्शन के साथ खरीदा जा सकता है और इस स्मार्टफॉन की सेल स्टार्ट हो गई है ओनर 8S 2020 के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस फॉन में 5.71 इंच की HD प्लस डिस्पेले दी गई है जिसका रिजॉलुशन 720p इंटू 1520p दिया गया है इसके साथ ही इसमें QuadGo Mediatek Helio A22 प्रोसेसर का सपोर्ट दिया गया है इस स्मार्टफॉन में Android 9-based EMUI 9.0 का सपोर्ट दिया गया है ओनर 8S स्मार्टफॉन के कैमरे की बात करें तो इस स्मार्टफॉन में 13MP का rear camera दिया गया है और 5MP का front camera दिया गया है ओनर 8S 2020 के battery और connectivity features की बात करें तो इस स्मार्टफॉन में 3020mAh की battery दी गई है और connectivity features में Wi-Fi, 4G, Bluetooth, GPS और USB जैसे connectivity features दिये गए है तो फिलाल ये स्मार्टफॉन UK में launch हुआ है इंडिया में launching के बारे में कोई information नहीं आई है लेकिन जैसे ही इंडिया में launch हो जाएगा हम आपको बता देंगे फिलाल इस वीडियो में तना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी type की और tech वीडियो दिखना चाहते है तो please हमारे channel को subscribe कीजिए मजोड़े रहे हैं हमारे channel के साथ और अगर आपको इस उजाफ साहिशन देना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो comment box में comment करना बिल्कुल न भूलें और साथ के साथ channel को subscribe करना भी बिल्कुल न भूलें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक्स